Hello students, आज हम वन वर्ड की वीडियो लेके आए हैं। पांचवी वीडियो है ये वन वर्ड से। इसके पहले हमने फोर वीडियो को चैनल पे अपलोड कर दिया है। अगर आपने अभी तक वॉच नहीं किया है तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। आज हम वन वर्ड्स की वीडियो फाइव लेके आए हैं, आज हम देखेंगे। ओके, सो लेट्स बिगिन। अपना स्कोर बताना मत भूलिएगा, लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि आपका स्कोर इसमें कितना आया हुआ है आज की वीडियो में। ओके, सो लेट्स बिगिन। पहला है a word that read reads the same backwards as forwards. मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि एक वर्ड जो आगे और पीछे की ओर से समान पढ़ा जाता हो, एक ऐसा वर्ड है जो बैकवर्ड हो या फॉरवर्ड्स हो उसको समान ही पढ़ते हैं हम, वो क्या कहलाता है? होमोफोन्स, एक्रोनिम, पैलिंड्रोम या एक्रोस्टिक। तो सबसे पहले हम फोर ऑप्शन जान लेते हैं। फोर ऑप्शन में क्या क्या है। होमोफोन्स, होमोफोन किसे कहते हैं? होमोफोन उसे कहते हैं जिसकी स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन सेम हो, जिसकी स्पेलिंग, स्पेलिंग और इसका जो प्रोनाउंसिएशन है, यानी कि हिंदी में बोलेंगे उच्चारण, प्रोनाउंसिएशन जो है इसका क्या रहता है, सेम रहता है, बट जो मीनिंग होती है वो डिफरेंट होती है। जो इसकी मीनिंग होती है, इसका जो अर्थ होता है वो क्या होता है, डिफरेंट होता है, उसे कहते हैं होमोफोन्स। मतलब सिंपली याद रखिएगा, होमोफोन्स जिसकी स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन सेम हो, बस उसका अर्थ अलग हो, मीनिंग अलग हो, उसे बोलते हैं होमोफोन। जैसे अगर इसका एग्जाम्पल लेंगे तो इसका एग्जाम्पल जैसे बियर, ओके बियर, तो यहाँ पे जो स्पेलिंग है सेम है, हम इसको बियर ही पढ़ेंगे, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है बियर इसको भी पढ़ेंगे, बियर इसको भी पढ़ेंगे, बट अगर इसकी मीनिंग देखेंगे तो एक बियर मतलब होता है सहना और एक बियर मतलब होता है भालू। सिर्फ मीनिंग इनकी डिफरेंट है, बाकी जो या इनकी स्पेलिंग है और इनका प्रोनाउंसिएशन है वो सेम है। तो ऐसे में इसको क्या कहा जाता है, होमोफोन्स कहा जाता है। एक्रोनिम क्या होता है? एक्रोनिम मतलब संक्षिप्त वर्ड होते हैं, संक्षिप्त रूप से, जैसे बोलते हैं एब्रीवेशन फॉर्म में, जैसे बी ए लिखते हैं ना, बी ए, ये होते हैं संक्षिप्त रूप से जो कोई चीज़ हम लिखते हैं उसे बोलते हैं एक्रोनिम। बैचलर ऑफ आर्ट को हम क्या कर दिए, बी ए कर दिए, संक्षिप्त रूप से इसको लिख दिए, एब्रीवेशन रूप में, मतलब एब्रीवेशन रूप में लिख दिए, उसे बोलते हैं एक्रोनिम। पैलिंड्रोम, इसका जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, पैलिंड्रोम। पैलिंड्रोम मतलब होता है, मतलब पैलिंड्रोम क्या होता है, शब्द जो उलट कर पढ़ने से भी समान रहे उसे पैलिंड्रोम कहते हैं। मतलब a word that read the same backwards as forwards, मतलब ऐसे शब्द जो आगे और पीछे की ओर से समान पढ़ा जाता हो उसे क्या बोलते हैं, पैलिंड्रोम बोलते हैं। जैसे इसका थोड़ा सा समझ लेते हैं पैलिंड्रोम का। पैलिंड्रोम जो ये वर्ड है ये ग्रीक से आया हुआ है, ग्रीक वर्ड के पैलिंड्रोमो से लिया गया है। ओके, पैलिंड्रोमो से लिया गया है, जिसका मतलब क्या होता है? रनिंग बैक अगेन। जिसका इसका क्या मतलब होता है? रनिंग बैक अगेन। ओके, अब इसके एग्जाम्पल को कैसे समझेंगे कि कैसे इसको आगे और पीछे दोनों से सेम ही पढ़ा जाता हो। जैसे हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं, जैसे हमने पढ़, सबसे इजी है मैडम। मैडम हमने इधर से पढ़ेंगे, आगे से पढ़ेंगे तो मैडम, और इसके बैकवर्ड से पढ़ेंगे तब भी ये मैडम, तो इसी को बोलते हैं पैलिंड्रोम। ओके, जैसे सिविक, कुछ एग्जाम्पल्स हैं सिविक। अब इधर से भी मतलब शुरुआत से इसके, इसके फॉरवर्ड से पढ़ेंगे तब भी ये सिविक्स ही, सिविक ही पढ़ा जाएगा, इधर से भी पढ़ेंगे तब भी ये सिविक पढ़ा जाएगा, इसे बोलते हैं पैलिंड्रोम। ऐसे वर्ड जो बैकवर्ड्स और फॉरवर्ड से दोनों समान ही पढ़े जाते हैं उसे क्या बोलते हैं? पैलिंड्रोम। जैसे मैडम हो गया, सिविक हो गया, जैसे आपका राइडर हो गया, राइडर हो गया, या फिर डिफाइड हो गया। जैसे वर्ड्स हैं डिफाइड, इधर से भी पढ़ेंगे तब भी हम डिफाइड पढ़ेंगे, इधर से भी पढ़ेंगे हम डिफाइड ही पढ़ेंगे। ओके, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। ओके, एक्रोस्टिक मतलब होता है अक्षरबद्ध, तो यहाँ पे जो राइट आंसर था वो आपका सी था। आगे बढ़ते हैं। The firing of many guns at the same time to mark an occasion, मतलब किसी अवसर को चिन्हित करने के लिए एक ही समय पर कई तोपों की फायरिंग क्या कहलाती है? सेल्वो, अटैक, वॉली या फ्यूसिलेड क्या कहलाती है? तो यहाँ पे जो मतलब किसी अवसर को चिन्हित करने के लिए जब एक ही समय पर कई तो, तोपों की सलामी होती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे बोलते हैं फ्यूसिलेड। राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी इज करेक्ट हो जाएगा, फ्यूसिलेड। ओके, फ्यूसिलेड मतलब होता है फायर करना, सॉरी फायर करना नहीं होता, तो तोपों की बाढ़ होती है फ्यूसिलेड मतलब। ओके, और सेल्वो मतलब होता है, सेल्वो मतलब होता है उपलक्ष्य, जिसे आप चांस बोल सकते हैं, चांस। वॉली मतलब होता है, वॉली मतलब होता है फायर करना। ओके, फायर करना। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका डी हो जाएगा। Next, one who looks at the bright side of things, मतलब ऐसे इंसान जो चीज़ों को उजले पक्ष को देखता हो, मतलब वो पर्सन जो चीज़ों के ब्राइट साइड को देखता हो उसे क्या बोलते हैं? पैसिमिस्ट या पैसिफिस्ट या ऑप्टिमिस्ट या ह्यूमनिस्ट। तो जो ब्राइट साइड को देखता है उसे तो बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। ओके, और यहाँ पे एक और क्वेश्चन आ जाएगा डार्क साइड।
अगर बात आ जाए डार्क साइड को कि one who looks at the dark side of things, जो चीज़ों के डार्क साइड को देखता है उसे बोलते हैं पैसिमिस्ट, और जब बात ब्राइट साइड की आए उसे बोलते हैं ऑप्टिमिस्ट। लिटरेचर में किस राइटर को पैसिमिस्ट और ऑप्टिमिस्ट कहा गया है? पैसिमिस्ट किसे कहा गया? थॉमस हार्डी को, और ऑप्टिमिस्ट किसे कहा गया है? रॉबर्ट ब्राउनिंग को। तो ऐसे आप चीज़ों को रिलेट करके याद कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका सी इज करेक्ट हो जाएगा, ऑप्टिमिस्ट। पैसिफिस्ट मतलब क्या होता है? पैसिफिस्ट मतलब होता है शांतिवादी, और ह्यूमनिस्ट मतलब होता है मानवतावादी। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो C is correct. Next, a list of dishes, मतलब यहाँ पे भोजन की सूची, डिशेस की जो लिस्ट है वो क्या कहलाती है? कुजीन। ये 2021 में ये इसकी मीनिंग पूछा था TGT के, इसकी मीनिंग भी याद कर लीजिएगा। डिजर्ट, बुफे या मेन्यू। तो जो डिशेस की लिस्ट होती है, हम होटल वगैरह में जाते हैं तो अक्सर करके सबसे पहले हमारे सामने क्या आता है? एक कार्ड आता है जिसमें भोजन की लिस्ट रहती है, उसे हम क्या बोलते हैं? मेन्यू। ये तो सभी को पता होगा, D is correct. Okay, cuisine, cuisine भोजन होता है और बुफे तो सभी को पता है, और डिजर्ट मिठाई। Next, one who believes in fate, मतलब जो भाग्य में विश्वास रखता है उसे क्या बोलते हैं? बिलीवर, फेटलिस्ट, एग्नोस्टिक या स्केप्टिक। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सभी को पता है, फेटलिस्ट कहा जाता है। जो भाग्य में विश्वास रखता है उसे क्या बोलते हैं? फेटलिस्ट, भाग्यवादी कहलाते हैं। बिलीवर, बिलीवर जो होता है सभी को पता है बिलीवर क्या होता है। एग्नोस्टिक, एग्नोस्टिक मतलब होता है अज्ञेयवादी, जिसे हम डाउटर भी बोल सकते हैं, संशयवादी भी बोल सकते हैं, इसे आप डाउटर भी बोल सकते हैं। स्केप्टिक इसका मतलब भी होता है संदेहवादी, संशयवादी, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट, ओके, तो अगला क्वेश्चन है स्मगली सेल्फ सेटिस्फाइड, मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि धूर्तता से आत्मसंतुष्ट वो क्या कहलाता है? रिस्पॉन्सिव, कॉम्प्लेसेंट या जोवियल या विटी। तो जो धूर्तता से आत्मसंतुष्ट जिसके अंदर होता है उसे क्या बोलते हैं? सेल्फ सेटिस्फाइड जो होते हैं उनके, उसको क्या बोलते हैं? कॉम्प्लेसेंट बोलते हैं। कॉम्प्लेसेंट मतलब क्या होता है? आत्मसंतुष्ट। रिस्पॉन्सिव मतलब होता है उत्तरदायी, और जोवियल मतलब होता है उल्लासपूर्ण। उसी तरह आप जॉली भी याद रख से, याद रख सकते हैं, हंसमुख, एक मीनिंग है जॉली, हंसमुख, ठीक है। विटी सभी को पता है, विटी मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट, Next है a person who makes a scientific study of birds. यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक व्यक्ति जो पक्षियों का वैज्ञानिक अध्ययन करता हो, जो पक्षियों पर ही अध्ययन करता हो, उसे क्या बोलते हैं? ऑर्निथोलॉजिस्ट या ऑर्थोडोंटिस्ट या एस्थेटिस्ट या फिर एस्ट्रोफिजिस्ट। तो ऑर्थो जो डोंटिस्ट होते हैं वो दांत के डॉक्टर होते हैं, उन्हें बोलते हैं ऑर्थोडोंटिस्ट। जो दांत को देखते हैं, दांत, दांत के लिए जो स्पेशलिस्ट होते हैं उन्हें बोलते हैं। एनेस्थेटिस्ट जो होते हैं ये बेहोश करने वाला होता है, और एस्ट्रोफिजिस्ट मतलब होता है खगोल। यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा, मतलब एस्ट्रोफिजिस्ट मतलब होता है एन एक्सपर्ट और स्टूडेंट ऑफ एस्ट्रोफिजिया। ओके, और यहाँ पे जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो ऑर्निथोलॉजिस्ट हो जाएगा। वन मिनट, यहाँ पे राइट आंसर ए हो जाएगा, मतलब जो चिड़ियों पर अध्ययन करता हो उसे बोलते हैं ऑर्निथोलॉजिस्ट, पक्षी विज्ञानी। Next, having to do with artistic beauty, मतलब कलात्मक सौंदर्य से संबंधित क्या कहलाता है? एस्थेटिक, एक्सीलेंस, आर्टफुल, क्रिएटिव। तो कलात्मक सौंदर्य से संबंधित उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा हो जाएगा ए, एस्थेटिक। एस्थेटिक मतलब ही होता है सौंदर्य शास्त्र। और भी मीनिंग देख लेते हैं। एक्सीलेंस, एक्सीलेंस मतलब होता है उत्कृष्टता, आर्टफुल मतलब होता है कलात्मक, और क्रिएटिव मतलब होता है रचनात्मक। सो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। Next, a person who lives by himself, मतलब एक व्यक्ति जो अपने आप में ही रहता है उसे क्या बोलते हैं? बैचलर, रिक्ल्यूज, स्पिंस्टर, प्रिस्ट। ये पिछली मरतबा आ चुका है, तो उसे रिक्ल्यूज बोलते हैं। ये हम कितनी मरतबा पढ़ चुके हैं, है ना। बैचलर कुंवारा, स्पिंस्टर कुंवारी लड़की, प्रिस्ट मतलब पुजारी। Next, an animal living on fish, मतलब एक ऐसे ऐसे जानवर जो मछली पर ही रहते हों, कॉर्निवोर, हर्बीवोर या फिर पिसाओर या फिर पैरासाइट। तो जानवर जो मछली पर रहते हों उसे क्या बोलते हैं? पिशावोर। ओके, कार्निवोर मतलब होता है मांस जो भक्षी होते हैं। हर्बीवोर, हर्बीवोर मतलब होता है शाकाहारी, पैरासाइट मतलब होता है परजीवी, और कार्निवोर मांस भक्षी जो मांसाहारी होते हैं। और यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा, ऐसे जानवर जो फिश पर रहते हों उसे बोलते हैं पैशीवोर, पिसाओर। Next, can be read clearly, कोई भी चीज़ को हम क्लियरली स्पष्ट रूप से पढ़ सकते हैं उसे क्या बोलते हैं? एलिजिबल, इंटेंजिबल, इलिजिबल या फिर लेजिबल। तो इलिजिबल, इलिजिबल मतलब होता है योग्य, कहते हैं ना कि इसमें हम एलिजिबल हैं कि नहीं, ये एलिजिबल है, एलिजिबल है कि नहीं, इसका मतलब होता है योग्य। इंटेंजिबल मतलब होता है अमूर्त। इलिजिबल, इलिजिबल मतलब होता है अपठनीय, कांट बी रीड क्लियरली, जिसको हम स्पष्ट रूप से नहीं पढ़ सकते उसे इलिजिबल बोलते हैं। और कैन बी रीड क्लियरली, जिसको हम स्पष्ट रूप से पढ़ सकते हैं उसे लीजिबल बोल सकते हैं, लेजिबल या लिजिबल। ओके, तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा।
Next, the act of killing one's own father. तो ये जो साइड वाला है ना, इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा, ये एग्जाम में आते ही आते हैं। 2021 में भी पूछा था last time. The act of killing one's own father, अपने ही पिता की हत्या क्या कहलाता है? पैरिसाइड, पेट्रीसाइड, फ्रेट्रीसाइड, पैरासाइट। तो ये ज़रूर याद कर लीजिएगा आप लोग। ओके, तो अपने पिता की हत्या करना उसे बोलते हैं पैट्रीसाइड। ओके, साइड मतलब ही होता है टू किल। ओके, तो पैट्रीसाइड मतलब अपने ही फादर की हत्या करना उसे बोलते हैं पैट्रीसाइड। फ्रेट्रीसाइड लास्ट ईयर यही आया था 2021 में। Fratricide the act, the act of killing one's own brother, अपने भाई की हत्या करना उसे बोलते हैं फ्रेट्रीसाइड। पैरिसाइड, पैरिसाइड अपने पेरेंट्स की हत्या करना उसे बोलते हैं पैरिसाइड, और अपने फादर की हत्या, हत्या करना उसे बोलते हैं पैट्रीसाइड। और पैरासाइट मतलब परजीवी, अभी हमने पढ़ा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। Next, government runs its administration through departments, क्या कहते हैं? ब्यूरोक्रेसी, डेमोक्रेसी, अरिस्टोक्रेसी या ओलिगार्की। मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि सरकार अपनी प्रशासन विभाग के सॉरी, सरकार अपनी प्रशासन विभाग को माध-, विभाग के माध्यम से चलाती है, उसे क्या बोलते हैं? ब्यूरोक्रेसी, डेमोक्रेसी, अरिस्टोक्रेसी या ओलिगार्की। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा ए हो जाएगा, उसे ब्यूरोक्रेसी बोलते हैं। सरकार जो है वो अपनी प्रशासन विभाग को, मतलब विभाग के माध्यम, अपनी प्रशासन को विभाग के माध्यम से चलाती है, उसे क्या बोलते हैं? ब्यूरोक्रेसी। डेमोक्रेसी मतलब होता है लोकतंत्र। अरिस्टोक्रेसी मतलब होता है गवर्नमेंट बाई जो अभिजात वर्ग के लोग होते हैं उसे अरिस्टोक्रेसी यानी कि अराजकता। ओलिगार्की मतलब होता है कुलीन तंत्र के लोग जो गवर्नमेंट शासन करते हैं उसे बोलते हैं ओलिगार्की। राइट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। Next, person who directs preparation of a newspaper, मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि वह व्यक्ति जो समाचार पत्र तैयार करने के लिए निर्देश, निर्देश देता हो उसे क्या बोलते हैं? डायरेक्ट्स देता हो। इंस्ट्रक्टर, ऑडिटर, एडिटर या ऑथर। इंस्ट्रक्टर मतलब होता है प्रशिक्षक, ऑडिटर मतलब होता है लेखा परीक्षक, एडिटर मतलब होता है संपादक, ऑथर मतलब होता है लेखक। तो जो न्यूज़पेपर यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो समाचार पत्र तैयार करने के लिए डायरेक्ट्स देता हो उसे क्या बोलते हैं? उसे एडिटर बोलते हैं। Okay, next, a person who does not think or behave like everyone else but has independent usual opinions. यहाँ पे क्या कहा, कहा जा रहा है कि एक व्यक्ति जो हर किसी की तरह ना सोचता हो और ना ही बिहेव करता हो लेकिन स्वतंत्र सामान्य राय रखता हो उसे क्या बोलते हैं? हर्मिट, इंडिविजुअल, मैवरिक या फिर मैट्रियार्क। मैट्रियार्क मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो किसी की तरह ना सोचता हो ना ही किसी की तरह बिहेव करता हो लेकिन अपना स्वतंत्र एक इंडिपेंडेंट ओपिनियन रखता हो, सामान्य ओपिनियन रखता हो, उसे क्या बोलते हैं? उसे मैवरिक बोलते हैं।
उसे ओके उसे क्या बोलते हैं? मैवरिक। हर्मिट मतलब क्या होता है? संन्यासी। इंडिविजुअल मतलब होता है व्यक्तिगत। मैट्रियार्क मतलब होता है महामाता। ओके तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। Next, child of unusual of remarkable talent, क्या कहा जा रहा है कि विलक्षण प्रतिभा की विलक्षण संतान क्या कहलाती है? प्रोडिजी, जीनियस, गीक या इंटेलेक्चुअल। तो विलक्षण प्रतिभा की विलक्षण संतान क्या कहलाती है? रिमार्केबल टैलेंट के रिमार्केबल जो चाइल्ड है वो क्या कहलाते हैं? प्रोडिजी कहलाते हैं। प्रोडिजी मतलब ही होता है अद्भुत वस्तु। ओके, जीनियस पता ही है यहाँ पे। इंटेलेक्चुअल मतलब होता है बौद्धिक। आगे बढ़ते हैं। Study of interaction of people with their environment, यहाँ पे कहा जा रहा है कि अपने पर्यावरण के साथ लोगों की बातचीत का अध्ययन क्या कहलाता है? इकोलॉजी, साइकोलॉजी, फिलोसफी या जियोग्राफी। तो क्या कहलाता है यहाँ पे? राइट आंसर हो जाएगा इकोलॉजी। साइकोलॉजी पता ही है, फिलोसफी, दार्शनिक, ये सारे तो इजी है। Next, a list of explanation of rare, technical और ऑब्सोल्यूट ऑब्सोलीट वर्ड्स। क्या क्या कहा जा रहा है कि दुर्लभ तर, दुर्लभ तकनीक या अप्रचलित शब्दों की व्याख्याओं की सूची क्या कहलाती है? डिक्शनरी, ग्लॉसरी, लेक्सिकन या कैटलॉग। तो जो आपके ऑब्सोलीट वर्ड्स हैं या फिर टेक्निकल या फिर सॉरी यहाँ पे क्या कह रहा है कि रेयर, रेयर टेक्निकल या ऑब्सोलीट वर्ड्स की जो व्याख्याओं की जो सूची है वो क्या कहलाती है? ग्लॉसरी कहलाती है। ओके, क्या कहलाती है? ग्लॉसरी। डिक्शनरी मतलब शब्दकोश होता है, लेक्सिकन, लेक्सिकन मतलब भी होता है शब्दकोश, कैटलॉग मतलब होता है सूची। Next, underground place storing wine और अदर प्रोविजंस, मतलब शराब या अन्य प्रावधानों का भंडार करने वाला भूमिगत स्थान क्या कहलाता है? गैराज, सेलर, एटिक या फिर हॉल। तो वो क्या कहलाता है? सेलर कहलाता है। सेलर मतलब ही होता है तहखाना। गैराज पता है, एटिक मतलब होता है अटारी। ओके, तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, free somebody from blame और गिल्ट, मतलब कोई पर्सन ब्लेम और गिल्ट से फ्री हो, आज़ाद हो, उसे क्या बोलते हैं? तो उसे एग्जॉनरेट बोलते हैं। ओके, एग्जॉनरेट मतलब बरी कर देना, फ्री मतलब फ्री फ्रॉम ब्लेम और गिल्ट, उसे क्या बोलते हैं? एग्जॉनरेट। एक्सक्यूज मतलब होता है माफ़ी मांगना, रेप्रीमेंड मतलब होता है डांटना या फटकारना, एक्विट मतलब होता है रिहा करना। अगर सिनोनिम में बात आएगी एक्विट की तो एग्जॉनरेट आता है, एग्जॉनरेट कभी आता है। ओके, और एक्विट के साथ हम क्या लगाते हैं? प्रेपोजिशन ऑफ, तो उसी तरह एग्जॉनरेट के साथ भी हम प्रेपोजिशन ऑफ ही लगाएंगे।
तो ये थे आपके वन वर्ड। ओके स्टूडेंट्स, तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, आपने इसमें कितने स्कोर किए हैं ये ज़रूर बताइएगा, आपने कितने स्कोर इसमें किए हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप Hina English Classes से टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you, thank you for watching.